साथियों नमस्कार, PUBLIC CARRIER YOUTUBE CHANNEL की तरफ से मैं विनोद आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं। SSC GD final cutoff कितना जाएगा, इस पर आप लोगों को कुछ राय देनी है और आप लोगों से कुछ राय लेनी भी है कि जो साल 2024 में छियालीस हज़ार एक सौ सत्रह पोस्ट, छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह पोस्ट के लिए जो भर्ती प्रचलित है वर्तमान में, जिसका डीवी, मेडिकल, पीएसटी, पीईटी सब कुछ हो चुका है, सब कुछ ख़त्म हो चुका है उसका, तो अब इसकी जो final cutoff है वो कितना बढ़ सकता है, इस पर एक नज़र डालनी है दोस्त। अगर आपका नंबर इतना बैठता है तो बिल्कुल आप सेफ कहे जा सकते हैं, आगे भगवान मालिक है। देखिए एसएससी का फंडा क्या कहता है, एसएससी जो नंबर ऑफ पोस्ट होती है ना, जैसे कि आपके लिए पोस्ट निकाली गई है छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह, तो प्रत्येक पोस्ट का लगभग आठ गुना कैंडिडेट को बुलाती है। तो इस हिसाब से देखें तो लगभग जो बुलाया गया है तीन लाख इक्यावन हज़ार एक सौ छिहत्तर कैंडिडेट को बुलाया गया, क्योंकि एक बड़ी खूब बात है 2024 से पहले डीवी, पीएसटी और पीईटी ये सब अलग-अलग होते थे, लेकिन अब की बात, अब की बार फिजिकल, मेडिकल और डीवी ये सब के सब एक साथ रखे गए हैं दोस्त, सब के सब एक साथ हैं। अच्छा, अगर इस हिसाब से देखें तो पिछली भर्तियों में लगभग जो प्रेजेंटेशन रही थी कैंडिडेट की, तो वो तिहत्तर प्रतिशत के आसपास बच्चे उपस्थित होते थे सेंटर पे, यानी पहले ही एग्ज़ाम देने के बाद में सत्ताईस प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे थे जो एग्ज़ाम सेंटर या फिजिकल सेंटर तक पहुँचते ही नहीं थे। एग्ज़ाम सेंटर तक तो वो पहुँचते थे क्योंकि एग्ज़ाम तो वो देकर आते थे, फिजिकल देने नहीं जाते थे वो, तो पहले ही छोड़ देते थे। अगर इस हिसाब से देखें कि भाई पिछली भर्तियों में तिहत्तर प्रतिशत के आसपास उपस्थिति रही, तो अब की बार भी शायद तिहत्तर परसेंट ही मान लो, ये थोड़ा बहुत डाटा जो है ना इधर उधर होगा, इससे ज़्यादा इधर उधर नहीं होता है, क्योंकि ये पिछली बार की कई भर्तियों की बात है, लगभग सत्तर, बहत्तर, तिहत्तर यहीं पे इनका आकलन रहता है जो वहाँ उपस्थिति रहती है। तो इस हिसाब से देखिए हम अगर तीन लाख इक्यावन हज़ार एक सौ छिहत्तर का तिहत्तर प्रतिशत निकालें तो लगभग दो लाख अट्ठावन हज़ार कैंडिडेट ऐसे हैं जो उपस्थित हुए, यानी कि जो फिजिकल, मेडिकल है ना और डीवी इन सब के लिए पहुँचे, दो लाख अट्ठावन हज़ार कैंडिडेट। और इसमें भी आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से सुना होगा, बहुत अच्छे तरीके से सुना होगा कि जो बच्चे वहाँ पहुँचते हैं है ना, उनमें से मात्र कभी तो सत्ताईस परसेंट पास हो जाते हैं किसी शिफ्ट में, या फिर किसी दिन तीस प्रतिशत, किसी दिन तैंतीस, किसी दिन पैंतीस, ये आंकड़ा निकल के आता है, यानी एवरेज निकल के आता है लगभग तीस प्रतिशत के आसपास बच्चे फिट होके बाहर आते हैं फिजिकल, मेडिकल और डीवी में, लगभग तीस प्रतिशत के आसपास ही बस, ठीक है ना। जो प्रेजेंटेशन रहती है, प्रेजेंटेशन जो वहाँ पहुँचते हैं कैंडिडेट, उनका लगभग तीस प्रतिशत ही बच्चे आगे के लिए क्वालिफाई कर पाते हैं मेरिट के लिए। ठीक है दोस्त, इस हिसाब से देखें तो लगभग अट्ठानवे हज़ार लोग अनुपस्थित हो गए थे। इसमें भी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिजिकल और मेडिकल लगभग तीस प्रतिशत ही लोग पास कर पाते हैं। इस हिसाब से देखें दो लाख अट्ठावन हज़ार का यदि तीस प्रतिशत निकालने जाओगे तो ये संख्या लगभग सतहत्तर हज़ार चार सौ के पास आ जाएगी दोस्त। यानी अब जो कंपटीशन बचा हुआ है एक सीट पर दो बच्चे से भी कम बचा हुआ है। final cutoff इसका आना है दोस्त। मानकर चलो लगभग सतहत्तर हज़ार चार सौ बच्चों के आसपास बच पाए हों, हो सकता है पिछहत्तर हज़ार बचे हों, हो सकता है एक आध हज़ार और फालतू बचा हो, लगभग यही आकलन रहेगा, ठीक है ना। सीटों की संख्या कितनी है, छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह है। तो इस हिसाब से देखें तो एक सीट पर दो बच्चे से भी कम बचा हुआ है, यानी कंपटीशन थोड़ा डाउन तो है, लेकिन पिछली भर्तियों में भी यही होता था, एक सीट पर दो बच्चे से भी, है ना, कम बचते थे, एक सीट पर लगभग डेढ़ गुना बच्चा बचता था, है ना। कभी-कभी ऐसा होता था इससे ज़्यादा भी बच्चा बचता था, ठीक है ना। तो पिछली बार आपने देखा चौदह चौदह नंबर, दस दस नंबर तक मेरिट बढ़ गई थी, है ना, ये मान के चलना। अब यहाँ से आपकी कट ऑफ का जो रास्ता है वो आएगा। देखिए मैं एक चीज़ यहाँ पे बोलूँगा, अगर आप हिंदी स्टेट से आते हैं, यूपी, हरियाणा, पंजाब जो हिंदी स्टेट है इनसे आते हैं, अगर आपके आठ से ज़्यादा नंबर, देखिए आठ से ज़्यादा तो लगभग जाएगी जाएगी, आठ से ज़्यादा, और किसी, क्योंकि अलग यूटी और अलग स्टेट की अलग-अलग ही कट ऑफ लगती है, लेकिन हिंदी स्टेट अगर आपके आठ से ज़्यादा है तो देखिए फाइनल होने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, और किसी के दस से ज़्यादा हैं तो उसके तो ये मान के चलना श्योरिटी है लगभग 99.99% इस दस वाले से ज़्यादा का तो हो ही जाएगा, हो तो आठ से ज़्यादा वाले का भी जाएगा, है ना, चांस पूरे इनके भी हैं। लेकिन जिस हिसाब से अब की बार नंबर बच्चों को मिले हैं, वन बाई एट की जो मार्किंग है ना, ये थोड़ा सा गड़बड़ करती है मामले को, ठीक है ना। वन बाई एट की जो नेगेटिव मार्किंग आपने देखा होगा, एक सौ साठ में से एक सौ पैंसठ पैंसठ तक अंक है बच्चों के नॉर्मलाइजेशन के साथ में।
तो ये सारी चीज़ें ध्यान में देना। अगर किसी के दस प्लस आते हैं तो वही वो सेफ़ ही है। अगर यहाँ किसी के पंद्रह प्लस बचे हुए हैं तो उसे कह देना वो महा सेफ़ है, वो तो पैर लंबे फैलाए और बिल्कुल निश्चित तौर पर अपने ट्रेनिंग पे जाने की तैयारी करे। यदि आप नन हिंदी स्टेट से बिलोंग करते हैं और आपके पास में पाँच से ज़्यादा भी बचे हुए हैं तो आपका पूरे चांस है, हो सकता है, बिल्कुल पूरे चांस हैं, ठीक है ना, पूरे चांस हैं, फुल चांस है। देखिए अब इसमें भी कहीं कोई यूटी आएगा जिसकी पॉइंट में मेरिट बढ़ेगी, कोई एक नंबर, कोई दो नंबर, कोई तीन नंबर, कोई चार नंबर, ऐसे भी मेरिट बढ़ती है अलग-अलग स्टेट की, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग यूटी की अलग-अलग मेरिट जो यहाँ पे बन के आती है, ठीक है ना। नन हिंदी पाँच से ज़्यादा है तो ये मान के चलना मे भी होगा। और यदि आप हिंदी स्टेट से हैं और आपके आठ से ज़्यादा अंक बचे हुए हैं अभी, तो देखिए होने के पूरे पूरे चांस हैं। अब होने के लिए पता नहीं क्या हो सकता है, लेकिन चांस तो बनते हैं ना। ये केवल चांस पर ही दुनिया टिकी हुई है, मौके पर, है ना, इन चीज़ों पर ही दुनिया बिलीव करती है और इन्हीं पर टिकी हुई है दोस्त। तो ये सारा आकलन था जो मैंने आप लोग को बताया। वीडियो पसंद आई हो तो एक बार शेयर ज़रूर कर देना अपने अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल पर पहली बार विजिट किया है ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। जय हिंद।